मोदी जी का स्वभाव है कि लोगों का इस्तेमाल करके वो फेंक देना। सरदार पटेल जिंदा रह गए होते तो आज बीजेपी न होती और नरेंद्र मोदी जी भी न होते। अपने लच्छेदार भाषणों में और दूसरों को बदनाम करना, आपस में लड़ाना कि नेहरू जी और पटेल जी में झगड़ा था, तो इस तरह से पेश किया कि जैसे कि पटेल जी के वारिस यही हो। स्वभाव है मोदी जी का कि इस्तेमाल और फेंक देना, तो आज यही किया है इन्होंने। मोदी जी हर चीज़ है, तो कौन सा ये खेल के एक्सपर्ट हैं, किस गेम में गेम को इन्होंने खेला, ये तो मुझे बता दे जाए।
नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ धीरज सिंह। अहमदाबाद में दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम का आज उद्घाटन हो गया। राष्ट्रपति के साथ खुद अमित शाह भी इस उद्घाटन समारोह में मौजूद है। साथ ही साथ एक विवाद का जरिए बन गया कि अब इस स्टेडियम का नाम Narendra Modi Stadium के नाम से जाना जाएगा। हमारे साथ बात करने के लिए Congress के पूर्व सांसद और राष्ट्रीय प्रवक्ता उदित जी हैं। सर, लगातार जिस प्रकार से सरदार पटेल एक बार कहा गया था कि इसका नाम रखा जाएगा, लेकिन अब Narendra Modi Stadium के नाम से ये स्टेडियम जाना जाएगा।
नहीं, यह तो है कि मोदी जी के लिए सबसे बड़े आदर्श सरदार पटेल जी थे अभी तक, लेकिन सरदार पटेल को पूरा भुना लिया, तो भुनाने के बाद में अब क्या काम। मोदी जी का स्वभाव है कि लोगों का इस्तेमाल करके वो फेंक देना, तो आज यही हुआ है। और यही सरदार पटेल आरएसएस के ऊपर प्रतिबंध लगाया और सरदार पटेल जिंदा रह गए होते तो आज बीजेपी न होती और नरेंद्र मोदी जी भी न होते, और आगे चल कर के और कड़ा कदम उठाते और आरएसएस खत्म होती, जनसंघ खत्म होती, तो बीजेपी भी नहीं आती। लेकिन मोदी जी को लगा कि भले वो संघ के खिलाफ थे, लेकिन जब इस्तेमाल करने की बात आती है तो अपने लच्छेदार भाषणों में और दूसरों को बदनाम करना, आपस में लड़ाना कि नेहरू जी और पटेल जी में झगड़ा था, तो इस तरह से पेश किया कि जैसे कि पटेल जी के वारिस यही हो। अब सत्ता केंद्र की भी मिल गई और वहाँ तो मिला ही है, तो अब पटेल जी का ज़रूरत नहीं है, तो इस्तेमाल करके लात मार दिया। इससे बड़ा अपमान क्या हो सकता है? मोटेरा स्टेडियम का नाम सरदार पटेल रखा गया, सरदार पटेल के बाद में आज नरेंद्र मोदी का नाम हो गया, तो या तो आप सरदार पटेल का रखते ही ना, जब अपमान करना था तो आपने रखा क्यों?
तो स्वभाव है मोदी जी का कि इस्तेमाल और फेंक देना, तो आज यही किया है इन्होंने।
गृह मंत्री की ओर से कहा जा रहा है कि चूंकि अमित नरेंद्र मोदी जो थे गुजरात के मुख्यमंत्री थे, वो उनका खेलो इंडिया के नाम से वो चला रहे थे कार्यक्रम, इसीलिए उनके नाम से यह स्टेडियम रखा जा रहा है।
अरे मोदी जी तो कम टीचर भी हैं, आर्मी ऑफिसर भी हैं, स्पोर्टमैन भी हैं और नेता भी हैं, मोदी जी आर्टिस्ट भी हैं, मोदी जी हर चीज़ हैं। तो कौन सा ये खेल के एक्सपर्ट हैं, किस गेम में गेम को इन्होंने खेला, ये तो मुझे बता दे जाए। अभी कुछ दिन पहले नियम बनाया जा रहा था, बन भी गया करीब करीब कि अब स्टेडियम का नाम खिलाड़ियों के नाम से रखा जाए, जब अरुण जेटली वाला मामला विवाद में आया था। तो ये नियम कानून बनाते हैं दूसरों के लिए, रोकने के लिए, इनके लिए कोई नियम कानून नहीं लागू होता।
बीजेपी की ओर से यह तर्क दिया जाता है कि गुजरात में सबसे बड़ा स्टैचू सरदार पटेल का बीजेपी नहीं बनवाया था, कांग्रेस तो उन्हें भूल चुकी थी।
तो वोट तो ले लिया ना उनका। कह तो रहा हूं कि कांग्रेस ने सरदार पटेल जी को जितना दिया उतना कोई दे नहीं सकता। उनके दोनों बेटे बेटी को राज्यसभा तक भेजा। पटेल जी केवल एक बार आंदोलन में, बारदोली के आंदोलन में जेल गए। पूरी कुर्बानी तो किया है नेहरू जी और गांधी जी ने किया। उसकी तुलना में देखा जाए तो पटेल जी को दस गुना ज़्यादा इज्जत कांग्रेस ने दी। ये कांग्रेस ने दिया उनको, ये तो गलत कहा जाता है। यहाँ तो 20-20 साल, 10-10 साल, 15-15 साल से तमाम लोग जेलों में उस समय बंद थे। वह स्थान पटेल जी उन, उनको नहीं मिला जो पटेल जी को नहीं मिला, बिना जेल जाए, बिना संघर्ष किए वकालत करते रहे वो, फिर भी सम्मान हमारे नेता हैं वो, बहुत बड़ा योगदान था यूनिफिकेशन में। तो ये तो जाट से गैर जाट, पंजाबी से गैर पंजाबी, हिंदू से मुसलमान, ये सब लड़ाना, एक दूसरे के खिलाफ खड़ा कर देना, ये पूरे देश में लड़ाई भिड़ा दिया है। जात की से जात को लड़ा दिया है, संस्था से संस्था से लड़ा दिया है।
तो मांग क्या है सर, इसको Narendra Modi Stadium नाम हटा देना चाहिए।
पटेल जी का अपमान है, बिल्कुल पटेल जी का नाम रहना चाहिए। सरदार पटेल जी का अपमान को हम नहीं बर्दाश्त करेंगे।
तो ये थे उदित राज जी, जिनका साफ तौर पे कहना है जो कि Narendra Modi Stadium के नाम से जो उनका नामांकन किया गया है उसको फिर से सरदार पटेल स्टेडियम के नाम से उसी तरह कर देना चाहिए। फिलहाल इस वीडियो पर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में बताएं। अब तक हमारे news4Nation चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए, चैनल सब्सक्राइब कर ले और इस वीडियो को Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, फॉलो करें। शुक्रिया।